आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ bharwa karela बनाने की रेसिपी। बहुत ही टेस्टी लगती है, तो बनाइएगा ज़रूर दोस्तों। तो सबसे पहले क्या करेंगे कि करेले को ना बीच से चीरा लगाकर अच्छे से उबाल लेंगे नमक डाल के। थोड़ा सा ही नमक डालेंगे उबालते समय, और जब थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो बीज से जो बीज है वो निकाल लेंगे। देखिए इस तरह से बीज को निकाल लेंगे। अब थोड़ी सी मूंगफली यहाँ मैंने ले ली है और मूंगफली को ना दरदरा पीस लेंगे, बहुत ज़्यादा नहीं चलाना, बस एक बार चलाकर इसे बंद कर देंगे। तो देखिए इस तरह से ये दरदरा पीस जाता है और इसे हम बिल्कुल आखिर में यूज़ करेंगे जब हमारी सब्जी ऑलमोस्ट डन हो जाएगी। अब चलिए तैयारी करते हैं बनाने की bharwa karela. तो मैंने यहाँ पर 2 चम्मच तेल ले लिया है और इसे गर्म होने दिया। साथ ही इसमें डाल दिया जीरा। इसमें मैंने प्याज लिया है और एक हरी मिर्च डालकर इसे मैंने पीस लिया है और इसे अच्छे से हम भून लेंगे। ये देखिए ये अच्छे से भून चुका है। तो अब इसमें मैं डाल रही हूँ टोमेटो की प्योरी। तो यहाँ मैंने एक टमाटर लिया बड़ी साइज़ का और उसे हल्का दरदरा पीसा, बिल्कुल भी एक पेस्ट जैसा नहीं बनाया, दरदरा पीसा है मैंने। और इसके बाद इसमें डाल देंगे सूखे मसाले। बेसिक से मसाले हैं हल्दी पाउडर, मिर्च का पाउडर, धनिया पाउडर और साथ ही इसी समय इसमें गरम मसाला भी डाल देंगे और नमक भी। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए। ध्यान में रखिएगा कि हमने करेले को उबालते समय भी थोड़ा नमक डाला हुआ था। अब इसे अच्छे से भून लेंगे जब तक कि मसाला हमारा जो है ऑयल ना छोड़ दे। तो देखिए काफ़ी अच्छे से ये भून चुका है और मसाला हमारा अब हो गया है रेडी। इस तरह से इसे अच्छे से भून लेंगे तो जितनी अच्छी इसकी भुनाई होती है ना, ये करेले का भरवा उतना ही टेस्टी लगता है। तो यहाँ मैंने गैस का फ्लेम जो है वो ऑफ कर दिया है और अब ये जो करेले हमने उबाल कर बीज निकाल कर रखे हुए हैं ना, उसके अंदर ये मसाला जो हमने रेडी किया है उसे भर देंगे। तो सारे करेले को इसी तरह से भरकर हम तैयार कर लेंगे। इस तरह से यदि आप करेले का भरवा बनाएंगे ना तो बहुत ही टेस्टी लगेगा और कड़वा तो बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो इस तरह से एक बार बनाइएगा ज़रूर और मुझे बताइएगा भी ज़रूर कि आपके करेले कैसे बने। तो अब इसे हम धीमी आंच पर पकने देंगे। थोड़ी थोड़ी देर में उलट पलट कर देखते जाएंगे, नीचे से बिल्कुल जलना नहीं चाहिए। वैसे तो मैंने नॉन स्टिक कढ़ाई यूज़ की है, इस पर यह ज़्यादा जलता नहीं है। यदि आप नॉर्मल कढ़ाई यूज़ करें तो थोड़ी थोड़ी देर में इसे अलट पलट कर ज़रूर देखें।
तो थोड़ी ही देर में ये तैयार हो जाएगा। देखिए दोस्तों, मैंने करेले का भरवा बहुत ही कम तेल में बनाया है और बहुत ही टेस्टी लगता है। मैंने सिर्फ 2 बड़े चम्मच ऑयल यूज़ किया था और उसी में ये सब्ज़ी बनकर हो गई है तैयार। अब ये बिल्कुल रेडी है। ऊपर से मैंने डाल दिया है हरा धनिया।
इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए दोस्तों, सब्जी बिल्कुल हो गई है रेडी। बहुत ही टेस्टी सब्जी बनकर होती है तैयार। इसे आप इसी तरह से सर्व कर सकते हैं, बट लास्ट में जो मूंगफली का चूरा डलता है ना इसमें, उससे इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। तो आखिर में हमने जो मूंगफली पीसी हुई थी ना दरदरी, उसे इसमें मिक्स कर देंगे।
यहाँ मैंने 2 चम्मच मूंगफली मिला दी है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर, कम से कम 1 मिनट के लिए इसे इसके साथ पकने देंगे। और लीजिए, ये हो गया है तैयार करेले का भरवा। बहुत ही टेस्टी लगता है दोस्तों, बनाइएगा ज़रूर। और यदि मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye bye and take care.